नमस्कार दोस्तों, मैं premnath verma, आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल jadi buti ka desi nuskha में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आप आज हम बात करेंगे कि हमारे बहुत से ऐसे भाई हैं, बहुत सी ऐसी माताएं हैं, बहुत सी ऐसी बहनें हैं कि जिनको प्रॉब्लम होती है कि दस्त आती है तो दस्त के साथ मल गिरता है। वो जो मल गिरता है उससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। मल गिरने का मतलब ये होता है कि हम लैट्रिन करते हैं, दस्त पैखाना जाते हैं तो पैखाना करने बैठ जाते हैं तो पैखाना करके उठने का मन नहीं करता है, ऐसा लगता है कि बहुत अभी भी आ रहा है, ऐसा प्रॉब्लम होता है हमको मल जब गिरता है। तो दोस्तों, वो जो मल गिरता है वो गाढ़ा सा मल गिरता है और बहुत अजीब तरह का मल दिखता है। तो दोस्तों, ऐसी प्रॉब्लम है, अगर किसी को भी, किसी भाई को, किसी बहन को, किसी माताएं को, आपके घर में किसी को भी प्रॉब्लम हो सकती है कि गर्मियों के महीने में बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि मसाला मसाला वगैरह ज़्यादा होने की वजह से मल गिरता है हमारे पेटों से दस्त के रास्ते, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है हमको। और मल गिरने लग जाता है तो शरीर में हमारा खाया पिया कुछ लगता नहीं है, हम दुबले होते चले जाते हैं। तो दोस्तों, हमारा जो सेहत है वो हमारे खाने पीने पे डिपेंड रहता है। खाना पीना हम जिस प्रकार से खाते हैं उसी प्रकार से हमारी सेहत बनी रहती है। दोस्तों, आपको करना क्या है कि अगर ऐसी प्रॉब्लम है आपके घर में किसी को भी कि आपके पेट में मल बन रहा है, मल गिर रहा है, आपके दस्त के रास्ते मल गिर रहा है, तो आपको करना क्या है दोस्तों, ये मल वाली बीमारी बहुत ही खतरनाक होती है। दोस्तों, मैं एक छोटा सा नुस्खा बता रहा हूँ आपको, इस नुस्खे को आप ज़रूर आजमाना, ये आजमाया हुआ नुस्खा है। दोस्तों, आपको करना क्या है कि अरंडी तो जानते ही हो आप, अरंडी का तेल लेके आना है आपको, अरंडी का ऑयल लेके आना है आपको। मार्केट में आपको मेडिकल पे मिल जाएगा अरंडी का तेल, बहुत बहुत आसानी से मिल जाता है। और मेडिकल पे अगर नहीं मिलता है आपको तो पंसारी की दुकान पे आपको बहुत आराम से अरंडी का तेल उपलब्ध उपलब्ध रहता है, आप वहाँ से अरंडी का तेल लेके आओ। थोड़ा सा दूध ले लेना है आपको, पाव लीटर मिलता है आपको तो पाव लीटर लो, पाव लीटर नहीं मिलता तो आध पाव रहेगा तो भी चलेगा। आपको दूध में अरंडी का तेल एक चम्मच डाल लेना है और उसी को सेवन करना है आपको, दो से तीन बार सेवन करना है, सुबह शाम। इसी प्रकार से दो से तीन दिन आप सेवन करते हैं तो आपका जो मल गिरता है आपके पेटों से, वो मल गिरना बिल्कुल बंद हो जाएगा। दोस्तों, मल गिरना बंद हो जाएगा तो आपके बॉडी में खाया पिया लगेगा आपको, आप तंदुरुस्त हो जाओगे, आपके बॉडी में किसी प्रकार की कमी नहीं रहेगी। दोस्तों, जितनी भी बीमारियां होती है सब हमारे पेट से बीमारियां होती है। दोस्तों, हमारा बाल पकने लग जाता है, क्यों पकता है? वो हमारे पेट की बीमारियों की वजह से पकता है। पेट की बीमारियां रहती है तो हमारा जो विटामिन रहती है, कैल्शियम रहता है, प्रोटीन रहता है, वो हमारी बॉडी को नहीं लगता, वो पेट के मल के रास्ते वो सब चला जाता है, वो सब गिर जाता है, तो हमारी बॉडी में नहीं लगता। तो दोस्तों, आपको जिस प्रकार से बताया गया उसी प्रकार से अरंडी का तेल ले लेना है और दूध के साथ सेवन करना है। दो से तीन दिन आप सेवन कर देते हो आपका मल गिरना बिल्कुल बंद हो जाएगा। दोस्तों कभी भी आपको ऐसी प्रॉब्लम हो, आपके घर में किसी को भी ऐसी प्रॉब्लम हो हो रही है कि मल गिर रहा है, आप पैखाने जाते हो तो मल गिरता है, तो आप अरंडी का तेल का और दूध का सेवन जरूर करें। दोस्तों इसका सेवन आप करते हो तो दो से तीन दिन में आपका मल जो गिरना वो बिल्कुल बंद हो जाता है। दोस्तों ऐसी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों हमारा वीडियो बनाने का यही उद्देश्य रहता है कि आप लोग स्वस्थ रहो, मस्त रहो। नमस्कार, जय हिंद।